नमस्ते साथियों, अर्धवार्षिक परीक्षा 2021-22 Class-12 का रसायन विज्ञान का हाफ ईयरली का पेपर आपके सामने है। अब तक जितने मैंने हाफ ईयरली के पेपर हल करवाए थे उनमें सबसे टफ पेपर ये है, तो आप इसको कंप्लीट लास्ट तक अटेंड करें जिससे आपको नए नए क्वेश्चनों का पता चल जाएगा। ये पेपर राजस्थान के राजसमंद डिस्ट्रिक्ट से है। तो स्टार्ट करते हैं। ये आपका अपना चैनल है, यदि अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और अपने जितने भी साथी हैं उनको इस वीडियो का लिंक ज़रूर शेयर करें जिससे उनको इस अच्छे पेपर के बारे में नॉलेज हो सके। आते हैं अपने टॉपिक पर। क्वेश्चन नंबर एक, नेटवर्क टोस का उदाहरण है। तो आप सभी जानते हो कि अपनी इस ऑनलाइन क्लास का मतलब ये नहीं कि केवल क्वेश्चन के आंसर, उसका रीजन भी जानना। आप सभी जानते हो कि नेटवर्क टोस को हम क्या बोलते हैं, सह संयोजक टोस भी कहते हैं। तो आप सभी जानते हो ये दोनों आयन, ये आयनिक में आ जाएगा, ये आणविक में आ जाएगा, ये धात्विक में आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, नेटवर्क टोस का राइट आंसर हीरा। नेटवर्क टोस का उदाहरण है हीरा। दूसरा क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कॉपर का अयस्क है। कितना अच्छा क्वेश्चन दिया, कॉपर का अयस्क है। अब देखो इस प्रकार के क्वेश्चन हल करने के लिए पहले अपने को जो चारों ऑप्शन दिए उनके बारे में पता होना चाहिए। तो पहले हम बात करते हैं, ये मैग्नेटाइट, मैग्नेटाइट होता है और आप सभी जानते हो मैग्नेटाइट का फॉर्मूला क्या होता है, एफ थ्री ओ फोर। तो ये तो आयरन का हो गया। मेला, मेलाकाइट, मेलेकाइट बोलते हैं, इसका फॉर्मूला होता है C U C O three dot C U O H whole twice. ये तो सीधी बात है, इसमें कॉपर आ रहा है तो ये कॉपर का एक्स हो गया मेलाकाइट। तो क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर क्या होगा, कॉपर का एक्स है मेलाकाइट। हमें ये भी पता होना चाहिए कि केलामाइट किसका एक्स है, तो केलामाइट जिंक का होता है, इसको बोलते हैं Z N C O three. वैसे इसका नाम लिया जाता है केलामाइन। चौथा है केल, केयोनीलाइट, तो इसका फॉर्मूला लिखना चाहूँ तो क्या हो जाएगा आपका, A L two O H की power four S I two O five. तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि कॉपर का एक्स क्या रखना, मेलाकाइट, लोहे का एक्स हो जाएगा मैग्नेटाइट और जिंक का एक्स केलामाइट और ये किसका एक्स हो गया एल्यूमिनियम का। क्वेश्चन नंबर तीन, तो क्वेश्चन नंबर दो का right answer malachite. Question number तीन, निम्न में से संक्रमण तत्व नहीं है। अब हमें पता है कि आवर्त सारणी में वर्ग नंबर बारह, वर्ग नंबर बारह में कौन आता है, जिंक, मरकरी और कैडमियम।
जिंक, फिर कैडमियम आएगा, फिर आपका आएगा मरकरी। इनको हम डी ब्लॉक के तत्व मानते हैं लेकिन संक्रमण तत्व नहीं मानते। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब जिंक। अब इसके बाद मैं आपको दो महत्वपूर्ण बातें बताना चाहूँगा कि एक तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक Whatsapp group है, उसको आप ज्वाइन कर लेना, जिससे समय समय पर आपको महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। इसके अलावा अपने ट्वेल्थ क्लास की chemistry को मैंने यूट्यूब पर लगभग कंप्लीट करवा सके करवा दिया है। उनके जितने भी वीडियो हैं वो सब का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चार पे, क्वेश्चन नंबर चार काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। क्या पूछा है? बेंजिलिक एल्कोहल में, बेंजिलिक एल्कोहल में OH समूह कौन से संकरित कार्बन से जुड़ा होता है? तो बेटा बेंजिलिक एल्कोहल का फॉर्मूला क्या होता है? ये बेंजीन वाले, बेंजीन वाले से जुड़ा होगा सी एच टू और सी एच टू से जुड़ा होता है OH। तो देखो इस कार्बन से एक बंद इधर और एक बंद इधर, दो और दो हाइड्रोजन चार, तो OH जिस कार्बन से जुड़ा है उसमें संकरण कौन सा है? एस पी थ्री. तो क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर हो जाएगा S P three. Question number पाँच, किस पॉलीहेलोजन यौगिक का, किस पॉलीहेलोजन यौगिक का अत्यधिक मात्रा में प्रतिशत प्रशीतक उत्पादन में होता है? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन के लिए बता जाऊंगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर से पहले हम यह समझते हैं, ये लिखा है डाइक्लोरोमेथेन। डाइक्लोरोमेथेन का सूत्र क्या होगा? C H two C L two. Triiodomethane C H I three, जिसको आप बोलते हैं iodoform. Trichloromethane C S C L three, जिसको हम क्या बोलते हैं? क्लोरोफॉर्म। अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर आए तो आप बता सकते हो। और कार्बन टेट्राक्लोरोमेथेन, इसका फॉर्मूला हो जाएगा सी सी एल फोर, जिसको हम क्या बोलते हैं? Carbon tetra chloride, carbon tetra chloride. यहाँ पर काफ़ी बच्चों में कंफ्यूजन होगा कि इसका राइट आंसर क्लोरोफॉर्म या कार्बन टेट्राक्लोराइड। देखो बेटा, क्लोरोफॉर्म का उपयोग फ्रियोन बनाने में किया जाता है और फ्रियोन का उत्पाद, फ्रियोन का ही प्रयोग किसमें करते हैं? प्रशीतक के रूप में करते हैं। लेकिन कार्बन टेट्राक्लोराइड का अधिकांश उत्पादन प्रशीतक के रूप में ही किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का, क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर होगा आपका द. और अगर इसके आंसर में कंफ्यूजन हो तो अपनी जो रसायन विज्ञान की जो सेकंड बुक है उसके पेज नंबर तीन सौ इकतीस, पेज नंबर तीन सौ इकतीस पर नीचे देख लेना, आपको ये राइट आंसर मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः, क्योंकि अपना मकसद ये है कि क्वेश्चन का आंसर गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी चीज़ें आप यहाँ से सीखते हो और बिल्कुल उसका एनालिसिस और हाफ ईयरली पेपर हल करवाने का मतलब है कि उसका पूर्ण रूप से पोस्टमार्टम कर दिया जाए, जिससे आपको कहीं पर भी कोई कंफ्यूजन ना हो। अगला, विषमदेशिक प्रकृति, आप सभी जानते हो, इसके लिए ज़्यादा बात करने की जरूरत नहीं। विषमदेशिक प्रकृति किस प्रकार के ठोस में होती है? क्रिस्टलीय ठोस विषमदेशिक होते हैं। अगला, जब कोई विलयन सभी सांद्रता पर राउल्ट के नियम का पालन नहीं करता है, जो राउल्ट के नियम का पालन नहीं पालन करता है वो आदर्श विलयन, और जो नहीं करता है उसको आप क्या कहोगे?
अनादर्श विलयन। अब देखो फोर एफ आंतरिक कक्षकों की उत्तरोत्तर पूर्ति होने के साथ श्रेणी की धातु की परमाणु त्रिज्या में क्रमिक ह्रास होता है। हमें पता है कि लेंथेनम से लेंथेनम से ल्यूटेशियम तक जाने पर परमाणु आकार में लगातार कमी आती है। इसको आपने क्या नाम दिया था? लेंथेनाइड संकुचन। क्या बोलते हैं इसको? लेंथेनाइड संकुचन। अब क्वेश्चन नंबर नौ काफी अच्छा क्वेश्चन है और बोर्ड एग्जाम में इस प्रकार का क्वेश्चन पूछ लिया भी जाता है कि क्लोरोफॉर्म, क्या लिखा है? क्लोरोफॉर्म प्रकाश की उपस्थिति में वायु द्वारा ऑक्सीजन ऑक्सीजन से क्रिया करके एक विषैली गैस बनाता है। इसका हमें क्या लिखना है, नाम बताना। तो जो सीधी बात है कि वो जो विषैली गैस बनती है उसका नाम होता है फॉस्जीन। कौन सी गैस बनती है? फॉस्जीन। और फॉर्मूला क्या होता है? सी ओ सी एल टू। बेटा सब कुछ याद करना, केवल आंसर नहीं, आंसर के साथ। अब इस रिएक्शन को भी समझा तो होता क्या है कि आपने क्या किया, क्लोरोफॉर्म लिया और उस क्लोरोफॉर्म की क्रिया वायु, क्लोरोफॉर्म को खुला छोड़ दिया वायु में तो वो O2 के साथ क्रिया कर जाएगा। किसकी उपस्थिति में? प्रकाश, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, तो वो two C O C L two plus two H C L बनाता है। इस सी ओ सी एल टू को ही हम क्या बोलते हैं? फॉस्जीन। और ये विषैली गैस होती है। तो क्वेश्चन नंबर नौ उम्मीद है आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब क्वेश्चन नंबर दस की बात कर लें। फलक केंद्रित घनी एक कोष्टिका, शॉर्ट में क्या बोल सकते हैं इसको? एफ सी सी। तो एफ सी सी में अवयवी कणों की संख्या कितनी होती है? चार। काफ़ी बार हमने इसके बारे में बात कर चुके हैं। निम्न व्यंजक की कोटि बताइए। तो कोटि ज्ञात करने का तरीका है, जो आपको व्यंजक दिया है उनमें घातों को जोड़ दो, तो ये आधा और ये डेढ़, तो कितने हो गए? दो। तो इसकी राइट आंसर क्या हो जाएगी? अभिक्रिया की कोटि कितनी हो जाएगी? दो। क्वेश्चन नंबर बारह, बेटा थोड़ी सी स्पीड मैंने इसलिए फास्ट रखी है कि इस पेपर में आ, लास्ट में काफ़ी बड़े बड़े और टफ क्वेश्चन है तो उनको हल करने में टाइम लगेगा, इसलिए थोड़ा सा स्पीड के साथ। और फिर से रिपीट कर रहा हूँ, सल्फाइड अयस्क के सांद्रण के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो आप सभी जानते हो झाग प्लवन विधि। सल्फाइड अयस्क के सांद्रण के लिए कौन सी विधि? झाग प्लवन विधि का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह आपके सामने है। इससे पहले ये आपका अपना चैनल है, अगर अभी तक मुझे पता आपने सब्सक्राइब नहीं किया इसलिए इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसका जो लिंक है अपने सभी साथियों को भेजें, जिससे अभी इस चैप्टर में काफ़ी न्यूमेरिकल के क्वेश्चन है तो उन सभी का और उत्पाद को परिवर्तित करने वाले काफ़ी हार्ड क्वेश्चन है तो उन सभी के बारे में आपको पता चल जाए। अब जब हम बात करें कि निम्नलिखित कार्बनिक हैलोजन यौगिकों की संरचना दीजिए। अब देखो इसको ऐसे समझना आपको थोड़ा सा हल करने के लिए कि two chloro three methyl pentane, pentane का मतलब कितने कार्बन, पाँच, तो दो पर जोड़ दो सी एल और तीन पे जोड़ दो मेथिल। तो सीधी सी बात है इसको हम लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, सी एच थ्री, दो पे मैंने क्या जोड़ दिया सी एल, तीन नंबर वाले कार्बन पे जोड़ दिया मैंने मेथिल, ये स्ट्रक्चर बन गई। बिल्कुल ईजी है, कोई परेशानी नहीं है कि देखो इसका नाम लिख सकते हो, कितने कार्बन है बेटा, पाँच कार्बन, तो एक दो one two three four five, तो कार्बन दो पे क्लोरो जोड़ दिया और कार्बन थ्री पे मेथिल, तो ये इसकी संरचना बन गई। अगला देखो क्या दिया आपको कि one four di bromo but two ene, इनका मतलब क्या होता है डबल बॉन्ड, ब्यूट का मतलब कितने कार्बन, चार, और कौन से कार्बन पे, दो नंबर कार्बन पे, तो एक दो, दूसरे वाले कार्बन पे डबल बॉन्ड, फिर तीन और चार, एक नंबर पे बी आर और चार नंबर पे क्या जोड़ा होगा बी आर. अब आप वैलेंसी पूरी कर सकते हो, तो यहाँ क्या हो जाएगा सी एच टू, यहाँ पर एच, यहाँ पर एच और यहाँ पर सी एच टू, तो ये स्ट्रक्चर क्या हो गई आपकी one four di bromobutane two ene आपका हो गया। अगला अगला क्वेश्चन, फिनोल यशद रज के साथ गर्म करने पर कौन सा पदार्थ देता है? तो बड़ा सीधी सी बात है, याद करना होता है बेंजीन देता है। क्या देता है? या किसका निर्माण होता है? बेंजीन का निर्माण होता है। अगर इस रिएक्शन को मैं समझाना चाहूँ तो एक पेज के पहले तो हम इसका आंसर लिख दें यहाँ पे कि किसका निर्माण होता है आपका, बेंजीन बनेगी। क्या बन जाएगा? बेंजीन। अब बनता कैसे है वो आप यहाँ पे इसको समझ सकते हो। आपने क्या किया, फिनोल लिया, इस फिनोल को यशद रज मतलब तांबे के साथ, किसके साथ, यशद रज का मतलब तांबे के साथ इसको आपने क्या किया, गर्म किया, तो यहाँ से ओ और यहाँ से जेड एन अलग हो जाएगा, तो ये इसके ऊपर एच जुड़ जाएगा प्लस जेड एन ओ, ये एच यहाँ। तो इस स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, बेंजीन। क्या कहेंगे, बेंजीन। तो क्लियर है क्वेश्चन नंबर चौदह, बिल्कुल अच्छे तरीके से याद होना चाहिए। फिनोल यशद रज के साथ गर्म करने पर कौन सा पदार्थ बनता है, बेंजीन का निर्माण होता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, बहुत अच्छा न्यूमेरिकल है, ऐसे न्यूमेरिकल आपको एग्जाम में पूछ लिए जाते। क्या है, two point five, two point five gram ethanoic अम्ल के पिचहत्तर ग्राम बेंजीन में विलयन की मोलकता। अब देखो ये शब्द गलती हो गई, देखो विलय तो ग्राम में है, जो विलायक है वो भी ग्राम में, तो सीधी सी बात है इसके अंदर जो आपको ज्ञात करना है वो होगी मोल लता। क्या होती है, मोल लता। क्या होगी, मोल लता। तो देखो इसमें क्या करना है, आपको मोल लता ज्ञात करनी है, तो मोल लता को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, स्मॉल एम से। मोल लता का फॉर्मूला क्या होता है, विलेय का भार ऊपर, तो विलेय का भार, विलेय कौन है, एथेनॉइक अम्ल, कितना, दो पॉइंट फाइव ग्राम, फिर नीचे क्या आता है, विलेय का मोलर द्रव्यमान। तो एथेनॉइक अम्ल का, ये जो एथेनॉइक अम्ल है इसका मोलर द्रव्यमान अगर आप कैलकुलेट करोगे तो कितना गया, साठ। फिर है विलायक का द्रव्यमान, विलायक का द्रव्यमान कितना दिया सवाल में, पिछहत्तर ग्राम। अब सीधी बात है ग्राम है तो इसको पूरे फॉर्मूले को कितने से मल्टीप्लाई कर दोगे आप, हज़ार से। अब इसको आप हल कर लो तो देखो एक बिंदु से एक बिंदु गई, इस पॉइंट को उठाओगे तो यहाँ जीरो इससे गया। अब देखो पच्चीस को इसको काटोगे तो यहाँ कितना आ गया तीन, तो ऊपर दस और नीचे अठारह, तो दस बट्टे अठारह। अब दस में आप जब अठारह का भाग दोगे तो लगभग आपका आंसर मैं बता रहा हूँ वो zero point zero point five five six. अब देखो आंसर क्या आ गया, zero point five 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 आ गया, तो लास्ट में आप सिक्स लगा लो, जो zero point five five six. अब देखो मोल लता है तो मात्रा किसमें हो जाएगा, मोल केजी इनवर्स, तो इसके आगे क्या लिख सकते हो आप, मोल केजी इनवर्स। तो क्वेश्चन नंबर जो आपका फाइव पंद्रह है टू पॉइंट फाइव ग्राम वाला, इसका राइट आंसर होगा zero point five five six mole KG inverse. इसके बाद क्वेश्चन नंबर सोलह, परासंदाप किसे कहते हैं। एक बात कहना चाहूँगा कि ये जितने भी क्वेश्चन मैं आपको यहाँ हल करा रहा हूँ ये सब मैंने अपनी ऑनलाइन क्लास है और मैराथन क्लास के माध्यम से हल करवाया गया है। अब परासंदाप एक सिंपल सी डेफिनेशन है, तो मेरी क्लास का एक स्क्रीनशॉट आपकी स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा, वहाँ से आप इसको कर सकते हो। परासंदाप क्या होता है, तो कोई बड़ी बात नहीं, सिंपल सा क्वेश्चन है ये, तो बिल्कुल आपको नज़र आ गया होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह, राउल्ट और हेनरी के नियम को परिभाषित कीजिए। बहुत इजी और एग्जाम में इस प्रकार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो इनका भी इनका इनकी भी स्क्रीनशॉट है वो आपके स्क्रीन पे है, तो आप इनको स्क्रीनशॉट लेकर इनको अच्छे तरीके से इनको याद करें, क्योंकि इस प्रकार क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में काफ़ी बार आ जाते हैं। इसके बाद अगले न्यूमेरिकल की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह आपके सामने देखो कितने इजी इजी न्यूमेरिकल है बच्चे। न्यूमेरिकल अर्थात आंकिक क्वेश्चन के नाम पे डरते हैं, लेकिन जबकि डरने की जरूरत नहीं, इतने इजी क्वेश्चन। देखो प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक के का मान कितना दिया, पाँच पॉइंट पाँच इंटू दस की पावर माइनस की पावर चौदह, और ये फाइव नहीं सेकेंड है, कुछ गलतियां हो जाती है सेकेंड। इस अभिक्रिया के लिए अर्धायुकाल ज्ञात करिए, तो हमें पता होना चाहिए कि प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए अर्धायुकाल ज्ञात करने का फॉर्मूला क्या होता है, टी हाफ बराबर जीरो पॉइंट छः नौ तीन बट्टा के। अब देखो सवाल में आपको के का मान दिया, इसको हल ही करना है तो हल कर लो, तो जीरो पॉइंट छः नौ तीन और के के स्थान पर लिख दो पाँच पॉइंट पाँच इंटू दस की पावर माइनस चौदह। अब दस की पावर माइनस चौदह ऊपर लगोगे तो प्लस की हो जाएगी। तो इस पूरे को जब आप कैलकुलेट करोगे, इस पूरे को आप जब कैलकुलेट करोगे तो आपका जो राइट आंसर है वो लगभग ये आ जाएगा वन पॉइंट टू सिक्स इंटू दस की पावर वन पॉइंट टू सिक्स तो इसका राइट आंसर क्या था? One point two six into दस की पावर तेरह सेकेंड हो जाएगा। आप इसका मिलान जरूर करें, क्योंकि जो मैंने बता दिया, मैंने तो डायरेक्ट कैलकुलेट किया, आप इसको पूरा हल करें तो क्वेश्चन नंबर 18 का राइट आंसर आपको क्या हुआ? One point two six into दस की पावर तेरह सेकेंड। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, बहुत इजी क्वेश्चन है, निस्तापन और भर्जन। ये पिछले वाले वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि देखो नि का मतलब नहीं, निस्तापन की क्रिया वायु की, यही लिख रहा हूँ मैं, समझ जाओगे, अनुपस्थिति में की जाती है। निस्तापन की क्रिया वायु की अनुपस्थिति में और भर्जन की क्रिया वायु के आधिक्य में, और भर्जन की क्रिया है वो वायु के आधिक्य में की जाती है। दूसरी बात, भर्जन सदैव किसका किया जाता है? सल्फाइड एक्स का। भर्जन सदैव किसका होगा? सल्फाइड एक्स का। और जो निस्तापन होता है वो आपका कार्बोनेट एक्स या जलयोजित ऑक्साइड या हाइड्रोक्साइड का, कार्बोनेट एक्स या जलयोजित ऑक्साइड का किया जाता है। तो दो अंतर बहुत होते हैं। क्वेश्चन नंबर 20, C R two plus ion में चुंबकीय आघूर्ण की गणना कीजिए। पहले बात तो आपको चुंबकीय आघूर्ण का फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो चुंबकीय आघूर्ण म्यू ज्ञात करने का फॉर्मूला क्या होता है? म्यू बराबर under root N N plus two होता है। अब एन का मतलब क्या होता है? अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या। अब देखो इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या आप कैसे ज्ञात करोगे, तो उसके लिए देखो यहाँ पे मैं इसको आपको पूरा डिटेल से समझा रहा हूँ, इसको समझना यहाँ से कि हमने क्या किया, क्रोमियम लिया तो क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखा तो क्रोमियम से क्या आ जाएगा? आर्गन, इसके बाद three D four S, chromium का परमाणु क्रमांक चौबीस होता है तो अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, ये आप सब जानते हो। अब क्या है कि क्रोमियम टू प्लस होगा, टू प्लस का मतलब दो इलेक्ट्रॉन बाहर, तो एक इलेक्ट्रॉन ये बाहर निकल गया और एक इलेक्ट्रॉन ये बाहर निकल गया, तो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी हो गई? चार, अर्थात एन का मान कितना आ गया? चार आ गया। अब इस फॉर्मूले में आप एन का मान चार रख लो तो म्यू बराबर चार, चार प्लस टू, तो छः, छः को चार से गुना किया तो कितने हो गए? चौबीस, तो म्यू बराबर अंडरूट चौबीस। और अंडरूट चौबीस को जब आप मल्टीप्लाई करोगे, हम क्या बात करें, अंडरूट चौबीस को आप मल्टीप्लाई करोगे, इसको हल करोगे तो आपका आंसर आ गया चार पॉइंट आठ नौ, और मात्र क्या होता है? बोर मैग्नेटोन, बोर मैग्नेटोन। ध्यान रखना, अगर आप किसी भी क्वेश्चन को हल कर रहे हो और आपने उसका आंसर नहीं लिखा है, उसका मात्रक नहीं लगाया है, तो आपका आधा एक नंबर कट सकता है। तो क्वेश्चन नंबर 20 का राइट, जितने भी न्यूमेरिकल अच्छे क्वेश्चन बनते हैं तो इस और इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इस पेपर के साथ साथ आप काफ़ी अच्छी अपनी तैयारी कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 21, निम्न अभिक्रियाओं में उत्पाद की पहचान कीजिए। देखो डबल बॉन्ड है, इस पर एच सी एल जोड़ना है, तो सीधी सी बात है अभिक्रिया है वो किसके अकॉर्डिंग होगी? मार्कोनिकॉफ के नियम से। तो मार्कोनिकॉफ में क्या होता है कि डबल बॉन्ड टूटेगा, हेलोजन वहाँ जुड़ता है जहाँ हाइड्रोजन की संख्या कम हो, तो सीधी बात है एच तो इस यहाँ जुड़ जाएगा और आपका सी एल है वो इससे जोड़ दो, तो कंडीशन क्या बन जाएगी आपकी यहाँ पे C S three C S two C H, इस सी एस से आप क्या जोड़ दोगे आपका सी एल और यहाँ क्या जुड़ जाएगा सी एस थ्री, तो ये आपका उत्पाद बन जाएगा। अब देखो एच बी आर के साथ जब पेरोक्साइड आ जाता है तो अभिक्रिया एंटी मार्कोनिकॉफ के नियम से हो जाएगी। एच बी आर के साथ जब पेरोक्साइड आता है तो अभिक्रिया कौन से नियम से, एंटी मार्कोनिकॉफ के नियम से हो जाएगी, तो जस्ट उल्टा हो जाएगा। तो ये एच आपका यहाँ जुड़ जाएगा और बी आर को आप इसके साथ जोड़ दो तो आपका उत्पाद क्या बनेगा, ये बन जाएगा बेंजीन वाले C S two C S two C S two B R. Clear है? मुझे उम्मीद है कि दोनों क्वेश्चन के आंसर आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो चुके होंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 22, देखो यहाँ पे एक चीज़ और देखना कि जब आप इनको समझो तो यहाँ पे एक चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊँ कि इस पेपर में कभी कभार हम निर्देश नहीं पढ़ते हैं। आपको ये कहा गया कि लघुरात्मक क्वेश्चन में कितने करने, 5, और आपको दिए कितने, 1 2 3 4 5 6 7, तो इन 7 में से केवल आपको 5 ही करने हैं। ये तो मैंने पूरे हल करवा दिया, तो इस प्रकार के निर्देश है वो आप विशेषकर ध्यान रखें। अब हम बात करते हैं बड़े क्वेश्चनों की तरफ। संकुलन क्षमता किसे कहते हैं और फलक केंद्रित घनीय धातु के क्रिस्टल में संकुलन क्षमता कैसे ज्ञात की जाती है। बेटा ये मैंने अपनी मैराथन क्लास में और Chapter 1 की जो ऑनलाइन क्लास ली है उसमें अच्छे तरीके से इसको समझाया है। तो इनका स्क्रीनशॉट है वो आपके इस स्क्रीन पे आ रहा होगा। पहले हम बात कर लेते हैं संकुलन क्षमता के बारे में, आपको दिखा दिया होगा, वहाँ से आप इसको नोट कर सकते हो। इसके बाद फलक केंद्रित घनीय धातु अर्थात एफ सी सी की संकुलन क्षमता आप कैसे ज्ञात करोगे, ये भी आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। तो अगर आप इनका वीडियो देखना चाहो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इनका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इनको डिटेल से देख सकते हो। इसका अथवा में दूसरा जो हिस्सा है वो आपसे पूछा गया है उचित उदाहरण देख के शॉर्ट की दोष, फ्रेंकल दोष और अंतर्कर्षी। तो बेटा शॉर्ट, शॉर्ट नहीं होता, ये शॉर्ट की होता है, ठीक है। तो शॉर्ट की दोष और फ्रेंकल दोष में मुख्यतः अंतर पूछ लिया जाता है। बाकी इनके बारे में जो डिटेल्स है वो आपकी स्क्रीन के सामने मैंने रख दिया है, वहाँ से आप इसको पढ़ सकते हो, लिख सकते हो, याद कर सकते हो। और इसके बाद आपका अगला आएगा अंतराकाशी दोष, ये भी आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, ये भी आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 22, मैं फिर से रिपीट करूँ, क्वेश्चन नंबर 22 में देखो तीन चीज़ें, S C C, B C C और एफ सी सी, इन तीनों में से किसी के भी बारे में बड़ा क्वेश्चन आ सकता है। और शॉर्ट की फ्रेंकल दोष से तो काफ़ी बार एग्जाम क्वेश्चन आते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर 23, मैंने आपको जब मैंने अपना पहला पेपर हल करवाया था तब मैंने कहा था आप एक क्वेश्चन रट लेना, वो आपको कन्फर्म हाफ ईयरली में मिलेगा।
शून्य कोटि अभिक्रिया और प्रथम कोटि अभिक्रिया। शून्य कोटि अभिक्रिया और प्रथम कोटि अभिक्रिया में समाकलित वेग समीकरण व्युत्पन्न करना होता है। इसका क्वेश्चन आपको दोनों में से एक आज भी मैं लिख कर दे रहा हूँ, ये आपको बोर्ड एग्जाम में जरूर मिल जाएगा, तो इसको आप अच्छे से, और इनका जो स्क्रीनशॉट है वो मैंने आपकी स्क्रीन पे लगा दिया और playlist के अंदर इन चैप्टर की मैंने मैराथन क्लासें लगा रखी है, उनके अंदर आपको आसानी से इनके वीडियो मिल जाएंगे, वहाँ से आप उनको देखकर हल कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर चौबीस, कोल्बे अभिक्रिया, नेम रिएक्शन दिए, कोल्बे अभिक्रिया, राइमन टीमान अभिक्रिया, विलियमसन अभिक्रिया और फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया। बेटा आप सभी को बताना चाहूँगा कि मैंने ऑर्गेनिक chemistry में चैप्टर 10, 11, 12, 13 इन चारों चैप्टर के अंदर जितनी भी नेम रिएक्शन है उन सब के वीडियो मैंने अलग से बनाए हैं और वो भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। तो इनका मैं स्क्रीनशॉट नहीं लगा रहा हूँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना और इन चारों रिएक्शन को अच्छे तरीके से आप याद कर लेना। इसके बाद बेटा अब वाले क्वेश्चन काफ़ी अच्छे हैं आपके लिए। निम्नलिखित परिवर्तनों को किस प्रकार किया जाता है। बेटा जब इस प्रकार के क्वेश्चन chemistry में आते हैं तो हमें सोचने को मजबूर कर देते हैं कि इनका आंसर हमें कैसे याद करना है। देखो बेटा जब तक आपको इनकी स्ट्रक्चर नहीं आएगी तो आप उनको हल नहीं कर पाओगे। प्रोपीन लिखा है, प्रोपीन का मतलब क्या होता है, C S three C H double bond C H two होता है। अब प्रोपेन टू ओल बनाना तो सीधी सी बात है, इसमें क्या किया, इसकी, इसका जलीय अपघटन कर दिया और किसकी उपस्थिति में, H two S O four. अब आपको पता है जल को आप क्या लिखते हो, एच और ओ एच, तो ये एच तो आपका यहाँ जुड़ जाएगा और ये ओ एच यहाँ पे जुड़ जाएगा, तो आपकी जो स्ट्रक्चर है वो क्या बन जाएगी, C S three C H O H C S three. इसको तो बोलते हैं वन टू थ्री, तो प्रोपेन टू ओल हो गया। तो प्रोपीन का अम्लीय उत्प्रेरित जलयोजन बोलते हैं इसको। रिएक्शन का क्या नाम था, अगर आपने इसको पढ़ाओ चैप्टर में, ओ, क्या एल्कीन का अम्ल उत्प्रेरित जलयोजन करने पर। अगला है एथिल मैग्नीशियम क्लोराइड से प्रोपेन वन ओल बनाना है। तो देखो फॉर्मूला समझना कि दिया है सवाल के अंदर, देखो अब इसमें क्लियर हो जाएगा अच्छे से। C two S five ethyl magnesium chloride से आपको प्रोपेन वन ओल बनाना है। तो मैंने क्या किया, इसकी क्रिया फॉर्मेल्डिहाइड से करवा दी, H C H double bond O के साथ करवा दी, हो गया। तो क्या होगा देखो यहाँ पे C two S five C के साथ कितने एच, एक एच, एक एच और यहाँ पे O M G C L बन गया। अब इसकी क्रिया मैंने क्या किया कि इसको ऊपर लेना से इसका मैंने जल अपघटन कर दिया, तो ये यहाँ से तो क्या हो गया, अलग हो गया और यहाँ पे ए जुड़ गया, तो क्या होगा सी टू एस फाइव को आप क्या ले सकते हो, C S three C S two, कितने सी के साथ दो एच, तो सी एस टू और ये ओ एच। तो देखो तीन कार्बन की श्रृंखला और नंबर वन पे जोड़ा तो नाम क्या हो गया, प्रोपेन वन ओल। बहुत अच्छे क्वेश्चन है, प्रोपेन वन ओल।
नेक्स्ट काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, बेंजिल क्लोराइड से बेंजिल एल्कोहल बनाना है। काफ़ी बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, बेटा कंफ्यूज की बात नहीं, बहुत ईजी क्वेश्चन है। तो देखो बेंजिल क्लोराइड का फॉर्मूला आना चाहिए, तो ये क्या है, बेंजीन वाले इसके ऊपर जोड़ दो C H two C L, ये हो गया बेंजिल क्लोराइड। अब इसको किस में कन्वर्ट करना, बेंजिल एल्कोहल में, तो सी एच टू ओ एच। तो बेटा इतना तो आपने सीखा ही है कि क्लोराइड को एल्कोहल में हम आसानी से परिवर्तित कर सकते हैं। नीचे मेरे व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे होंगे, इसको हल करके मेरे व्हाट्सएप पर जरूर भेजें कि जिससे मैं भी आपका जो आईक्यू है वो जान सकूँ कि आप कितना ईजिली इसको हल कर पाओगे। इसके बाद next last question, at methyl magnesium bromide, क्या लिखा है, मेथिल मैग्नीशियम ब्रोमाइड से two methyl propane two ol बनाना। तो बेटा इसका मतलब क्या हुआ कि C H three M G B R, methyl magnesium bromide हो गया। अब देखो एक कार्बन तो यहाँ था, यहाँ तीन कार्बन बढ़ गए, इसका मतलब सीधी सी बात है कि इसकी क्रिया मैंने कीटोन से करवा दी, C double bond O C H three, तो ये डबल बॉन्ड टूटेगा और यहाँ से ये टूटेगा, तो क्या हो जाएगा आपका सी एच थ्री, एक सी एच थ्री ऊपर जोड़ दिया उधर सी एच थ्री और O M G C L, इसका जल अपघटन कर दोगे तो यहाँ से हट जाएगा और यहाँ पे एच आ जाएगा। अब इसका नाम लिखोगे तो two methyl propane two ol हो गया। तो ये पेपर मैंने काफ़ी टाइम लग गया, लेकिन काफ़ी बड़ा पेपर था, आपको हल करवा दिया और उम्मीद है कि आपको ये सभी क्वेश्चन अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। और थोड़ा सा स्पीड रखनी पड़ती है, इसलिए पेपर टाइम पर हल नहीं हो पाता। इन सभी के अगर वीडियो देखना चाहो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इन सब का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इनको इस तरीके से देख कर समझ के हल कर सकते हो। और अपने जितने भी साथी हैं उनको ज़रूर शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, कि जिससे सबके सब इसका लाभ उठा सके। आज की क्लास यहीं समाप्त होती है।